अब डाउट्स पहले डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या थे। सबसे पहले निवेदिता है यहाँ पर अभी?
Yes sir.
तुमने एक डाउट पूछा था कि Ravenous Canine Hunger में क्या डिफरेंस होता है,
Yes sir.
ठीक है। तो सबसे पहली बात कि जब हम डाइट की या जब हम एपेटाइट की बात करते हैं, केस टेकिंग में हम लेते हैं, तो कुछ अलग-अलग शेड्स होते हैं उसमें। एक हम जनरल बात करते हैं कि एपेटाइट डिक्रीज्ड है या एपेटाइट इंक्रीज्ड है, बेसिक हो गया। अब इससे हम क्या समझते हैं कि एपेटाइट इंक्रीज है या डिक्रीज्ड है। नॉर्मली मैं चार चपाती खाता हूं, पर कुछ समय से मैं दो ही चपाती खा रहा हूं, एपेटाइट इज डिक्रीज्ड। नॉर्मली मैं चार चपाती खाता हूं, पर कुछ समय से मैं छह चपाती खा रहा हूं, तो एपेटाइट इंक्रीज्ड आएगा। Basic hunger in general is increased, appetite is slightly increased. लेकिन यहीं पर Ravenous और Canine Hunger, सबसे पहले तुम्हारा ये डाउट क्लियर कर दूं कि Ravenous और कैनाइन जो हम बोलते हैं, they are synonyms, उनके अंदर भीतर में कोई डिफरेंस नहीं है। इसका डिफरेंस बेसिक एपेटाइट इंक्रीज से देखना पड़ेगा हमें, इसके रेफरेंस में देखना पड़ेगा। अगर कोई पेशेंट आ रहा है, उसने बोला कि मैं चार चपाती खाता था, अब छह खाता हूं, तो वो Ravenous और Canine Hunger के फॉर्म में नहीं है। वहां पर आप Ravenous Canine Hunger नहीं उठाएँगे, वहाँ पर आप सिंपली लिखेंगे एपेटाइट इंक्रीज, और वहाँ पर आप ये रूब्रिक जो है केंट रिपर्टरी में स्टमक एपेटाइट इंक्रीज, ये उठाने की कोशिश करेंगे। इसके बहुत डिफरेंट डिफरेंट सब रूब्रिक्स हैं जो आप स्टडी कर सकते हैं। यहीं पर केंट रिपर्टरी में आप देखेंगे कि अलग से एक रूब्रिक है Ravenous Canine Excessive। अब एक बात समझिए, अगर एपेटाइट इंक्रीज होना, एपेटाइट का बढ़ जाना और Ravenous Canine Appetite होना, और ये तुम्हारा डाउट यहीं पर एक तरीके से क्लियर हो रहा है क्योंकि Ravenous Canine Excessive सब एक साथ लिखा हुआ है। अगर डिफरेंट होता तो डिफरेंट उसको रिलेट करके अलग-अलग रूब्रिक्स दिए जाते। ये सिनोनिम्स काइंड ऑफ हैं, एक दूसरे के अलग-अलग वर्ड्स हैं जो एक ही टर्म को यूज करने के लिए यूज करा जाता है। अब एपेटाइट इंक्रीज्ड और Ravenous Canine Hunger अगर सेम होता तो अलग रूब्रिक क्यों होते? एक ही रूब्रिक में दे देते वो ब्रैकेट में करके उसी को सी मोर करके। ये अलग इसलिए है क्योंकि इसके मतलब, इसके तात्पर्य, इसका मीनिंग अलग होता है। जहाँ पर मैंने आपको बताया कि दो से चार रोटी हो जाना इज एपेटाइट इंक्रीज्ड, वहीं पर a morbidly voracious appetite is called canine और Ravenous Hunger।
इतना खाने की एक्सेसिव भूख लग रही है, इतनी ज्यादा भूख लग रही है कि, और वो पर्टिकुलर टाइम पे भी हो सकती है कि रात में अचानक से नींद खुली और एक पर्टिकुलर चीज के लिए, कोई पर्टिकुलर सामान के लिए एक्सेसिव, अगर आपने आइसक्रीम खोली तो एक टब दो टब खाते चले जा रहे हो, इतना कि अगले दिन आप बीमार पड़ जा रहे हो उसकी वजह से। पर वो भूख आपको तब भी लग रही है, बीमार कर रही है, फिर भी वो भूख लग रही है। ये वाली जो एपेटाइट होती है ना पर्टिकुलर, इसको हम कैनाइन मिलेंगे, इसको हम रेवेनस मिलेंगे, जो कि हमें सबसे ज्यादा लाइकोपोडियम में देखने को मिलेगी। ऐसे तो बहुत सारी दवाई हैं, लेकिन lycopodium is one of the most prominent remedy for it. एक जगह पे रॉजर मॉरिसन की किताब में डॉक्टर रॉजर मॉरिसन ने लिखा हुआ है, कुछ मेडिसिन ऐसी, ऐसी होती हैं जिनको पता होता है कि ये खाने से मुझे दिक्कत होगी, क्योंकि उनको पहले भी हो चुकी होती है, पर उनके अंदर से इतनी ज्यादा उसके लिए नीड होती है कि वो फिर भी उसको खाते हैं और उतनी ही ज्यादा क्वांटिटी में खाते हैं, ये जानते हुए कि ये उनको बीमार करेगी। तो इस तरीके की मॉर्बिडली वेरेशियस एपेटाइट जो होती है ना, उसको हम क्लासिफाई करते हैं कैनाइन या Ravenous हंगर में। और जहां पर सिर्फ दो से चार रोटी हो जा रही है वो Ravenous कैनाइन नहीं, वो just is a simple increase in their appetite. Importance वो भी है, इंपॉर्टेंस ये भी है, पर डिफरेंस है दोनों में इंटेंसिटी का। खासकर यहां पर इंटेंसिटी थोड़ी कम है, Ravenous वाले में इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है। ये इंटेंसिटी के डिफरेंस स्टडी करने में हमें डिफरेंशिएट करने में मदद करते हैं सिम्टोमेटोलॉजी में। तो सबसे पहली बात तो ये कैनाइन Ravenous Appetite इंक्रीज की हो गई।